नमस्कार, स्वागत है आपका हमारी खास पेशकश में। मैं हूं विवेक मित्तल। अक्सर हम सुनते हैं कि एक कंपनी का फॉर्च्यून कोई पर्टिकुलर ब्रांड बदल देता है या उस कंपनी का एक सेगमेंट बदल देता है। टाटा की ही एक ऐसी कंपनी जिसका फॉर्च्यून एक उसके छोटे से ब्रांड ने बदल दिया, जो शायद ज़्यादातर ब्रोकरेज हाउसेज एक समय पर उस ब्रांड को लेकर बिल्कुल कॉशियस मोड पर थे। वो नहीं जानते थे कि ये ब्रांड पूरी किस्मत पलट देगा। आज हम बात कर रहे हैं टाटा की एक कंपनी Trent की। Trent को पहले स्टॉक मार्केट में बहुत सारे लोग तो यही नहीं जानते थे कि ये टाटा ग्रुप की कंपनी है। उसके बाद बहुत सारे लोग उसका ये जो इम्पोर्टेंट ब्रांड है Westside, Westside को भी नहीं जानते थे कि Westside टाटा का ब्रांड है। और अभी उन्होंने कुछ साल पहले यानी कि आठ साल पहले एक ब्रांड लॉन्च किया zudio, जिसके बारे में आज तक शायद बहुत कम लोग जानते हैं कि ये टाटा का ही ब्रांड है। लेकिन इस zudio ने क्या तस्वीर पलटी है, इसके बारे में आज बात करेंगे कि zudio आज Trent को इस मुकाम पर ले आया कि Trent आज Nifty में भी शामिल हो सकता है। आ, कुछ खबरें आ रही हैं जिसमें कि बताया गया कि जो Trent है वो Nifty में शामिल हो सकता है। अगस्त में Nifty में कुछ चेंजेस होंगे जिसके बाद 30 सितंबर से चेंजेस लागू हो जाएंगे और Trent Nifty में जा सकता है। अगर हम इस शेयर की चाल देखें तो पिछले पाँच साल में ये काउंटर करीब 12 गुना हुआ और पिछले 10 साल में मई 2014 में ये काउंटर करीब सौ रुपये के आसपास था, जो कि अब सैंतालीस सौ रुपये हो गया। यानी कि करीब आ, करीब आ, आप समझ सकते हैं कि मल्टी बैगर छोड़िए, मल्टी बैगर के भी शायद अगर कुछ स्क्वायर्स होते हैं तो वो आप लगा सकते हैं। zudio में ऐसा क्या हुआ और क्या ऐसी तस, किस्मत पलटी है जिसकी वजह से हम कह सकते हैं कि Trent में एक इतना बड़ा ट्रेंड रिवर्सल हो गया है। बात करते हैं zudio में कि रेवेन्यू किस तरह से अनफोल्ड हो रहा है। zudio ने, जो कि आठ साल पुराना ब्रांड है, उसने वेस्ट लाइफ के जो 26 साल पुराना ब्रांड है उसको ही पछाड़ दिया। यानी कि एक ही कंपनी के दो ब्रांड थे, जिसमें से कि एक ब्रांड जो 26 साल पुराना था, जिसको हम मॉल्स में उसके एक्सक्लूसिव स्टोर्स भी देखा करते थे, और उसमें उतना रेवेन्यू नहीं आ रहा जितना कि आठ साल पुराने एक zudio लेकर आ रहा है। zudio का जो रेवेन्यू एफ वाई ट्वेंटी फोर में रहा है वो सड़सठ सौ चौवालीस करोड़ रुपए का रहा है। वहीं अगर Westside का अनुमानित रेवेन्यू देखें तो करीब चौंतीस सौ इकतीस करोड़ रुपए का रहा है। और इनका ही Trent कंपनी का ही जो तीसरा एक सेगमेंट है वो है स्टार ग्रोसरी, जिसका रेवेन्यू करीब बाईस सौ करोड़ रुपए रहा है। तो कुल मिलाकर Trent का जो कुल रेवेन्यू रहा है वो करीब बारह हज़ार तीन सौ पिछहत्तर करोड़ रुपए रहा है। अगर हम पिछले पाँच साल में देखें तो zudio का रेवेन्यू करीब डबल हो गया है। साथ ही अगर देखें तो हर मिनट में zudio करीब नब्बे टी शर्ट और बीस पेयर डेनिम जीन्स बेच देता है और उन्नीस फ्रेगनेंस और सत्रह लिपस्टिक की भी सेल एक मिनट में कर देता है। यानी कि इतनी ज़बरदस्त सेल है zudio की कि चूंकि अफोर्डेबल सेगमेंट में है तो काफ़ी तेज़ी से इसका माल बिक जाता है। अब बात कर लेते हैं कंपैरिजन की कि वेस्ट लाइफ से इसका, Westside से इसका क्यों हमें कंपैरिजन करना है और क्यों ये ब्रांड इमर्ज हो रहा है। पहले रेवेन्यू कंट्रीब्यूशन देखते हैं zudio वर्सेस Westside का। तो रेवेन्यू कंट्रीब्यूशन में zudio करीब अब चौवन परसेंट कंट्रीब्यूट करता है Trent के कुल रेवेन्यू में, Westside केवल 28 परसेंट करता है। एबिटा मार्जिन zudio के भले ही कम है क्योंकि वो अफोर्डेबल कैटेगरी में आता है और Westside प्रीमियम कैटेगरी में आता है। तो zudio के 10.3 परसेंट एबिटा मार्जिन हैं, वहीं Westside के 15 परसेंट है। लेकिन एज ऑफ द ब्रांड देखिए आप, 8 इयर्स और 26 इयर्स। नंबर ऑफ स्टोर्स देखिए, zudio पर टाटा अब ज़्यादा भरोसा कर रहे हैं, इसीलिए लगातार उनके नए स्टोर्स खुल रहे हैं। 545 उनके स्टोर्स खुल खुल चुके हैं एक शहरों में। साथ ही अगर Westside के देखें तो आज भी चूंकि प्रीमियम माल होता है, प्रीमियम शहर में ही खोल पाते हैं, 91 सिटीज़ में उनके स्टोर्स खोले गए हैं, 232 स्टोर्स अभी तक खोल चुके हैं। तो कुल मिलाकर कह सकते हैं कि Westside को पिछाड़ चुका है zudio। और अगर आप शेयर को देखें तो पिछले पांच साल में देखिए 1100 परसेंट का रिटर्न, तिरालीस सौ बत्तीस रुपये पिछले पाँच सालों में चला है, यानी कि ये करीब करीब पाँच सौ रुपये का शेयर था जो कि पाँच सालों में सैंतालीस सौ पच्चीस हो गया है। और अगर मैं दस सालों का ट्रेंड लेता हूं तो ये सौ रुपये का शेयर सैंतालीस सौ पच्चीस हुआ। तो ये एक कहानी है टाटा ग्रुप की, एक टर्न अराउंड कंपनी की, जो हमने देखा कि टाइटन की हम बात सुनते थे, टीसीएस की बात सुनते थे, लेकिन Trent भी एक ऐसी कंपनी है जिसने कि फॉर्च्यून बहुत तेजी से पलटे हैं। और ऐसा नहीं है कि इस पर ब्रोकरेज हाउसेज भी बुलिश नहीं है, इस पर ब्रोकरेज हाउसेज भी बुलिश हैं। और ब्रोकरेज हाउसेज का मानना है कि मोतीलाल कहते हैं इस पर इक्यावन सौ के लक्ष्य अभी भी देखे जा सकते हैं। एक्सिस सिक्योरिटीज का मानना है कि अड़तालीस सौ तक के टारगेट अभी भी इस काउंटर पर देखे जा सकते हैं। तो Nifty में संभावना है कि Trent शामिल हो जाएगा और अगस्त सितंबर में ये खबर हो सकता है कि आती हुई दिखाई दे, क्योंकि नुवामा की एक रिपोर्ट कहती है कि Nifty में ये जो चेंजेस होंगे उसकी घोषणा अगस्त में होगी और सितंबर में बदलाव लागू हो जाएंगे और Trent उसमें शामिल हो जाएगा। तो टाटा की एक और कंपनी धमाकेदार एंट्री कर सकती है Nifty में और उसकी पूरी स्टोरी जो उसके एक ब्रांड ने बदली और छोटे से ब्रांड ने बदली आठ साल के अंदर और शेयर भी आठ से दस साल के अंदर धमाका करता हुआ दिखाई दिया। यह है टाटा की एक शानदार कंपनी जिसके बारे में हमने चर्चा की है। तो फिलहाल इस चर्चा को यहीं पर विराम देते हैं। नमस्कार।